हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे, खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ये झटपट से तैयार होने वाली गोभी आलू की सब्ज़ी। ये जब सुबह का समय होता है ना, और बस किसी को कॉलेज जाना है, किसी को स्कूल जाना है, ऑफिस जाना है, तो इतने कम समय में कैसे सबका टिफ़िन तैयार किया जाए, तो उस समय में ये झटपट से बनने वाली सब्ज़ी है। इसको मैंने तीन मिनट में तैयार किया है, देखिए कैसे। तो ये ले लिया है मैंने गोभी। गोभी को मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, ज़्यादा बड़े टुकड़े करेंगे तो सुबह सुबह गलने में मुश्किल होती है। और ये मैंने पतले पतले स्लाइस में आलू कट कर लिए हैं, आलू भी ज़्यादा मोटे नहीं लिए मैंने। जीरा जीरे का तड़का लगाया है। तेल थोड़ा सा इसमें ज़्यादा जाएगा, गोभी और आलू में तेल ज़्यादा लगता है। मैंने सबसे पहले आलू और गोभी को ऐड करके तेल जीरे के साथ और इसमें हल्दी और नमक ऐड कर दिया है। इसको हमें अब सिर्फ इसमें ही पकाना है, इसको हमें चलाते रहना है जब तक कि हमारा आलू और जीरे का पानी सूख नहीं जाता। जब जीरे और आलू का पानी सूख जाएगा तब ही मैंने इसमें लाल मिर्ची ऐड की है और धनिया पाउडर। धनिया पाउडर, लाल मिर्ची ऐड करने के बाद इसमें मैं टमाटर ऐड करूँगी। मैंने एक बड़ा टमाटर कट किया है और इसको अब हम चलाते रहेंगे। देखिए, हमें चलाते रहने से ही भूनते, अभी हमारा हाफ डन हो चुका है, ये हाफ कुक हो गया है, लेकिन अभी हमारा तैयार नहीं हुआ है। अभी ढककर इसको हमने दो मिनट तक और पकाना है। दो मिनट के बाद में ये इस तरीके से आपको दिखेगा। मैंने हरी मिर्ची डाल दी है इसमें। हरी मिर्ची डालने के बाद कसूरी मेथी, जो कि पहले से मैंने रोस्ट करके रखी हुई थी, ड्राई रोस्ट की थी, वो डाल दिया। गरम मसाला इसमें ऐड कर दिया, जिससे कि हमारा फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। और बस इसको हमने कुछ सेकंडों के लिए चलाना है और ये हो गया हमारा aloo gobhi तैयार। तेल छोड़ने लग जाएगा ये अच्छे से। बस जी, इसको आप चाहे पराठे, पूड़ी, नान, चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये मेरा aloo gobhi? देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब आप भी मॉर्निंग के टाइम में इतनी स्वादिष्ट सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं इसी तरीके से aloo gobhi की। और सबके टिफ़िन अच्छे से पैक होंगे, अब सब बड़े स्वाद से खाएंगे इसको। एक बार आप बस मेरे तरीके से बना के देखिए, बहुत ही अच्छी लगेगी। बग़ैर प्याज लहसुन की सब्ज़ी है ये। इसमें सिर्फ जीरा और कुछ पाउडर मसाले का मैंने यूज़ किया है, इसमें खड़े मसाले का यूज़ भी नहीं किया। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है, देखा आपने। तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना ज़रूर कि आपको कैसी लगी। तो टेक केयर, बाय। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ जाते जाते मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।